नमस्कार, मैं हूं अंशिता। सोनिया गांधी ने मोदी को चिट्ठी लिखकर जातीय जनगणना की बात क्या की, भाजपा से लेकर संघ तक की बोली ही बदल गई। हिंदुत्व की राजनीति के दिग्गज चेहरे दबाव में आ गए, क्योंकि चुनाव का दबाव किसी से कुछ भी करवा सकता है। इसका ताजा तरीन उदाहरण है संघ प्रमुख मोहन भागवत का बयान। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जरा इस बयान को सुनिए।
ऐसा वो आरक्षण लागू किया है। इसलिए जब तक वो भेदभाव है तब तक उसको चालू रहना चाहिए। संविधान सम्मत जितना आरक्षण है उसको हम संघ के लोग तो पूरा समर्थन देते हैं।
अब यहां गौर कीजिए, जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ अलग-अलग तरीके से हमेशा आरक्षण पर तरह-तरह के सवाल उठाता रहा है, वो कह रहा है कि जैसा है वैसा चलने दो, जबकि संघ की सोच बताती है कि आरक्षण आर्थिक आधार पर होना चाहिए। तो अब क्या हो गया, सिवाय इसके कि सोनिया गांधी ने भाजपा को जातीय जनगणना पर मोदी को लपेट लिया है। मोहन भागवत के सुर तो बिल्कुल ही बदले हुए लग रहे हैं। कह रहे हैं कि जब तक समाज में भेदभाव रहेगा आरक्षण रहना चाहिए। संघ प्रमुख के इस बयान ने सभी को हैरान कर दिया। साथ ही सवालों की बौछार की गई कि आखिर इस बदले हुए अंदाज की वजह क्या है, तो जवाब आया, इसकी वजह तो चुनाव है साहब। आप जानते ही हैं कि इस साल के आखिर में मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना में विधानसभा के चुनाव हैं। चुनाव आयोग की टीम ने मध्य प्रदेश का तो दौरा भी कर लिया है। कभी भी राज्य में चुनावी बिगुल बज सकता है। इसके बाद अगले साल तो महामुकाबला है ही, क्योंकि लोकसभा चुनाव है, इसलिए बीजेपी डैमेज कंट्रोल में लगी हुई है। इसमें उसका साथ संघ भी दे रहा है, क्योंकि पार्टी डरी हुई है, दबाव में है। अब जानिए कि आखिर ऐसा क्यों कहा जा रहा है कि सोनिया गांधी की चिट्ठी ने मोदी सरकार और संघ दोनों पर दबाव बना दिया। तो 6 सितंबर को सोनिया गांधी की चिट्ठी आती है। इस चिट्ठी में वैसे तो तमाम मुद्दे उठाए गए, कई सवाल पूछे गए, लेकिन इसमें 7वें नंबर पर लिखा था कि जातीय जनगणना की अविलंब जरूरत है। ये वो मांग है जो जब भी उठती है, जैसे भी उठती है, बीजेपी में हड़कंप मच जाता है, मोदी का दिल बैठ जाता है। चिट्ठी आने के कुछ देर बाद ही एक कार्यक्रम में मोहन भागवत आरक्षण का समर्थन करने की बात करते नजर आते हैं। इसके बाद से ही राजनीति के जानकार दावा कर रहे हैं कि जातिगत जनगणना के मुद्दे पर मोदी सरकार बुरी तरह फंस गई है और क्योंकि चुनावी सीजन शुरू होने वाला है तो पार्टी सेफ खेल रही है, डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है। इसके लिए उसने संघ का भी सहारा ले लिया है।
इसीलिए मोहन भागवत आरक्षण के मुद्दे पर बोलते बोलते कुछ ऐसा बोल गए कि बीजेपी और संघ ही फंस गया। भागवत ने कह दिया कि 2000 साल से भेदभाव हो रहा है, हजारों साल से भेदभाव हो रहा है और अभी भी स्थिति पूरी तरह से ठीक नहीं है। यानी संघ ने भी मान लिया कि सबका साथ सबका विकास सिर्फ एक जुमला साबित हुआ है, असल में अभी भी भेदभाव का गंदा खेल लगातार चल रहा है।
देखिए, अपने यहाँ जो आरक्षण दिया गया है वो अपने देश में सामाजिक विषमता का इतिहास रहा है और हमने अपने ही समाज के बंधुओं को सामाजिक व्यवस्था के तहत पीछे रखा, उनका जीना पशु समान हो गया तो हमने चिंता नहीं की और ऐसा कम से कम 2000 वर्ष चला ही है धीरे धीरे।
तो अब संघ प्रमुख के बयान पर बीजेपी की किरकिरी हो रही है, लेकिन जैसा कि हमने बताया मुख्य मुद्दा बीजेपी की किरकिरी नहीं है, बल्कि जातिगत जनगणना के मुद्दे पर बैकफुट पर आई बीजेपी है। आप जानते ही हैं कि केंद्र की मोदी सरकार जातिगत जनगणना का विरोध करती आई है, जबकि क्षेत्रीय दल इसका समर्थन कर रहे हैं। बिहार सरकार ने तो जातिगत जनगणना करवा भी ली, हालांकि इसको रोकने की बहुत कोशिश हुई, लेकिन जब मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा और वहां भी कोई दाव नहीं चला तो केंद्र सरकार के सुर बदल गए। हालत ये हो गई कि अपने हलफनामे में सरकार को कुछ ही घंटों बाद संशोधन करना पड़ा था। 28 अगस्त को जातिगत जनगणना के खिलाफ केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में अपना हलफनामा दाखिल किया, लेकिन कुछ ही घंटों बाद सरकार ने नया हलफनामा पेश किया। सरकार ने शीर्ष अदालत में यह भी कहा कि उक्त हलफनामे में अनजाने में पैरा 5 घुस गया था, इसलिए उस हलफनामे को वापस लिया जाता है। दरअसल पहले जो हलफनामा दिया गया था उस हलफनामे में जोर देकर कहा गया था कि बिहार सरकार के पास जनगणना करने का कोई अधिकार नहीं है, सिर्फ केंद्र सरकार को यह अधिकार है। संविधान के तहत या अन्यथा कोई अन्य संस्था जनगणना या जनगणना जैसी कोई कार्रवाई नहीं करवा सकती। लेकिन बाद में उसी हलफनामे में संशोधन कर उस लाइन को हटा दिया गया। सरकार ये तो जरूर कह रही है कि सेंसस एक्ट 1948 के तहत केंद्र को ही जनगणना करने का अधिकार है, लेकिन जनगणना जैसी कोई अन्य प्रक्रिया वाली लाइन को गायब कर दिया गया, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने साफ कर दिया है कि कानूनन ऐसा किया जा सकता है। इस पर सभी को हैरानी हुई थी, क्योंकि जो मोदी सरकार सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को चुनौती देती आई है, उसने अपने हलफनामे में बदलाव ही कर दिया था, वो भी किसी के टिप्पणी करने से पहले ही। इसके बाद से चर्चा तेज हो गई थी कि मोदी सरकार जातीय जनगणना को लेकर बहुत डरा हुआ महसूस कर रही है, इसलिए चुनाव नजदीक आते आते डैमेज कंट्रोल में लग गई है।
अब मोहन भागवत का बयान भी इसी रणनीति का हिस्सा है। उन्होंने कहा, हमने साथी मनुष्यों को सामाजिक व्यवस्था के तहत पीछे रखा, उनकी जिंदगी जानवरों जैसी हो गई, फिर भी उनकी परवाह नहीं की। ये सब 2000 साल तक जारी रहा। समाज के जो वर्ग 2000 साल तक भेदभाव से पीड़ित रहे, उन्हें समानता का अधिकार दिलाने के लिए हम जैसे लोगों को अगले 200 साल तक कुछ परेशानी क्यों नहीं झेलनी चाहिए। जबकि संघ ने हमेशा ही आर्थिक आधार पर आरक्षण की बात कही है। संघ के दूसरे सरसंघ चालक गुरु गोलवलकर ने अपनी किताब में विचारधन में लिखा है कि साल 1950 में जब भारत गणतंत्र बना, तब डॉक्टर अंबेडकर ने अनुसूचित जाति और जनजातियों के लिए 10 साल के लिए आरक्षण की व्यवस्था अपनाने की बात कही थी। बाद में यह अवधि लगातार बढ़ाई गई। जाति के आधार पर आरक्षण देने की वजह से स्वतंत्र समाज के तौर पर उनका अस्तित्व निर्माण हुआ। समाज के सभी तबकों में गरीब लोग रहते हैं, इसलिए आरक्षण की सुविधा आर्थिक आधार पर दी जानी चाहिए। अगर ऐसा हुआ तो सिर्फ दलितों को ही आरक्षण मिल रहा है, ये भावना खत्म हो जाएगी। हालांकि ये शुद्ध तौर पर बेकार और मनगढ़ंत बात है। संविधान में कहीं नहीं लिखा था कि जातीय आरक्षण 10 साल के लिए ही होगा। ऐसा संसद और विधानसभाओं में जनप्रतिनिधित्व के लिए प्रावधान किया गया था। लेकिन अब वही संघ कह रहा है कि देश को जातीय आरक्षण की जरूरत है। अब आप खुद ही सोचिए, चुनाव इंसान से क्या से क्या करवा देता है। तो इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19 India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।
देखिए, अपने यहाँ जो आरक्षण दिया गया है वो अपने देश में सामाजिक विषमता का इतिहास रहा है और हमने अपने ही समाज के बंधुओं को सामाजिक व्यवस्था के तहत पीछे रखा। उनका जीना पशु समान हो गया तो हमने चिंता नहीं की, और ऐसा कम से कम 2000 वर्ष चला ही है धीरे धीरे।